तो Indian bike driving 3D game की सिटी में आ चुका है सायरन हेड, जो पूरी सिटी को तबाह कर रहा है। इससे बचने के लिए हमें सबसे पहले हमारे हल्क को एक्टिवेट करना होगा। फिर दोनों के बीच बहुत खतरनाक युद्ध होगा। अभी क्या खतरनाक सपना देखा है, सपना था या रियल समझ में नहीं आ रहा है। चलो टीवी में देखना पड़ेगा क्या हो गया यहाँ पर। यार इतना खतरनाक सपना तो मैंने पहली बार देखा है। चलो टीवी में क्या आ रहा है देखना पड़ेगा।
तो हमारी सिटी में आ चुका है सायरन हेड। अगर आपको सायरन हेड दिखाई दे या उसकी आवाज़ सुनाई दे तो हमारे पुलिस में आकर रिपोर्ट लिखाएं और रात को घर से बाहर भी ना निकले।
अरे भाई यार ये न्यूज रिपोर्टर वाले ने तो घबरा दिया यार, अब क्या करूं मेरे को समझ में नहीं आ रहा। मेरे घर पे पास थे तो आवाज भी आ रही है। तो भाई कुछ नहीं भाई, यहाँ छुपकर मेरे को सुबह होने का इंतजार करना पड़ेगा और सुबह जाकर पुलिस में रिपोर्ट लिखाना पड़ेगा। तो गुड मॉर्निंग गाइस, मैं रात भर ऐसे ही खड़ा रहा, मैं तो यहाँ से हिला ही नहीं, मेरे को बहुत डर लग रहा था, आवाज भी आ रही थी बहुत भयानक भयानक। फिर थोड़ी देर बाद आवाज आना बंद हो गई। पर भाई यार अब मुझे लगता कोई लापरवाही नहीं करना चाहिए, मुझे अपनी जान को खतरा आ जाएगा, वरना मुझे जल्दी से पुलिस में जाकर रिपोर्ट लिखाना पड़ेगा, वरना ऐसे ही गाइस हमारी पूरी सिटी को तबाह कर देंगे मुझे लगता है। इसलिए जल्दी से हमें पुलिस के पास जाना होगा। तो चलो अपन लोग जल्दी से अपनी ZS10R को लेकर चलते हैं। तो गाइस यार मुझे उम्मीद है कि हमारी सिटी से जल्दी से सायरन हेड को पुलिस वाले भगा देंगे, वो हमारी बात पर एक्शन लेंगे जल्दी से और जल्दी से सायरन हेड को भी भगा देंगे। तो पुलिस स्टेशन तो मेरे घर के पास ही में, तो मैं जल्दी से पुलिस स्टेशन के पास चलता हूँ। गाइस मुझे मतलब रात को इतना ज्यादा भयानक का डर लग रहा था क्या बताऊं मैं। बाकी चलो कोई बात नहीं गाइस, पुलिस स्टेशन तो आ चुके हैं, अब चलो पुलिस वाले को जल्दी से बता देते हैं। अरे पुलिस अंकल, पुलिस अंकल कहाँ हो? हमारी सिटी के अंदर में आ चुके हैं बहुत सारे सायरन हेड। हाँ सायरन हेड ने अटैक कर दिया है।
अरे बेवकूफ कितना चिल्ला रहा है, हमें भी पता है सायरन हेड आ चुके हैं। ये देख कुर्सी में बैठे हैं जैसे लोग, तू भी वहीं लाइन लगा ले रिपोर्ट लिखवाने के लिए।
अरे अंकल ये मुक्का देख रहे हो ना, मुक्का से मार दूंगा, जल्दी से बताओ सायरन हेड को कैसे भगा सकते हैं।
अरे बेटा मैं तो मजाक कर रहा था, वो बुरा मान गया। चल मैं तेरे को बताता हूँ, सायरन हेड को हम नहीं मार सकते, केवल एक आम आदमी ही मार सकता है। उसके लिए हल्को को एक्टिवेट कराना होगा। हाँ बेटा तूने सही सुना, सबसे पहले हल्को को एक्टिवेट कराकर रात को तेरे को हल्को को जाना है एयरपोर्ट में और वहां से जाकर तेरे को हल्को को एक्टिवेट कराना है।
अरे ठीक है अंकल, धन्यवाद तुमने मुझे बता दिया। अब मैं जल्दी से जाकर हल्को को एक्टिवेट करा लेता हूँ, पर सबसे पहले मुझे 5 NPC को मारना होगा तभी हल्का एक्टिवेट हो सकता है। और गाइस यार ये पुलिस वालों ने मुझे बहुत ही ज्यादा खतरनाक काम सौंप दिया, अब मुझे तो इसको पूरा ही करना पड़ेगा। पर पुलिस वालों ने मतलब मुझे तो फंसा ही दिया है। हाँ यार गाइस मुझे पता है ये 5 NPC को मारेंगे तो इन्हें जेल हो सकती, पर मुझे भी हो सकती है, इसलिए मैं ना अपने मुक्के से मारूंगा जिसमें कोई भी सबूत नहीं छूटेगा कि NPC मर भी चुके और मुझे जेल भी नहीं होगी। मतलब यार मैं भी काफी ज्यादा स्मार्ट हूँ, मतलब स्मार्ट तरीके से मारना पड़ेगा जाके। चलो यहाँ पर NPC की खदानें दिख गई, चलो फटाफट इन NPC को मार देता हूँ। जल्दी मर मर मर, मर नहीं रहे, ऐसी कौन सी सीमेंट खाकर पैदा हुए हैं, जल्दी मरना बे।
ये
एक NPC तक अभी तक मरा नहीं है, मेरे को जल्दी से हल्क भाई को एक्टिवेट कराना है। चल तू अब जल्दी से मर जाए यहाँ पर। चलो जल्दी से इसको तो मार दिया, मुझे इनसे बचकर रहना होगा, ये मेरे ऊपर अटैक कर रहे हैं, वरना मैं दुनिया के बचाने के चक्कर में खुद ही ना मर जाऊं। अरे बीरवा लेडीज, चलो तुमको भी जल्दी से मार देता हूँ, ये लेडीज को भी मार दिया हूँ। अब चलो ये अंकल को भी मार देता हूँ, जल्दी से मर जाओ बेटा तुम लोग, क्योंकि तुम्हारी कुर्बानी देना जरूरी है। अब चलो मैंने 3 एनपीसी को मार दिया। अब चलो जल्दी से और एनपीसी को ढूंढ देता हूँ, अपनी बाइक में चढ़कर और एनपीसी को मार देते हैं जल्दी से। अरे वो देखो पुलिस स्टेशन के कोने में एक बहन जी जा रही, चलो उन बहन जी को मार देते हैं। कोई बात नहीं बहन जी, आपको मारना ही पड़ेगा हमें तो। अब आप नाराज मत होना, कोई बात नहीं, हम आपको थोड़ा सा दुख दर्द तो देना चाहेंगे। आपका नाम इतिहास के स्वर्ण, मतलब स्वर्ण अक्षरों में तो नहीं, काला पेन से तो लिख ही दिया जाएगा। इसलिए बहन जी आपको जल्दी से मरना होगा, आप मर भी नहीं रही है और अटैक कर रही। चलो कोई बात नहीं, अपने बचाव के लिए अटैक करना जरूरी होता है, कोई बात नहीं। चलो हमने आपको भी मार दिया है। और एक तो मेरी ये बाइक गिर जाती बार बार, इसको उठाकर बैठना पड़ता। चलो कोई बात नहीं गाइस, शाम होने भी वाली, रात भी होने ही वाली, जल्दी से अपन को एक एनपीसी को और मारना है, क्योंकि पुलिस वाले ने बोला था रात को जाना है अपन को, मतलब आधी रात को जाना पड़ेगा अपन को। चलो एक एनपीसी बचा, इस बहन को मार देते जल्दी से। अरे दीदी कहाँ जा रही हो चड्डी बनियान पहन के मॉल ऑल, चलो तुमको मार देता हूँ। अब तुम्हारा ही हम लोग से दूत आए हैं तुम्हें लेने के लिए, तुम जल्दी से मर जाओ, तुम्हारा बलिदान देना जरूरी है। जी एक फेस किक मारता हूँ, ये मारा ये मारा। भाई लेडीज लुक को ज्यादा ही खतरनाक है, देख सकते हो, रिटर्न हमला करती रहती। चलो कोई बात नहीं, अपन ने 5 एनपीसी को तो मार ही दिया है। मतलब अपन ने गाइस अपना 5 एनपीसी को मारकर अपन ने पहला मिशन कंप्लीट कर दिया जो पुलिस वाले ने बोले थे। अब अपन लोगों को आधी रात होने का इंतजार करना पड़ेगा। और मैं घर जाकर ही क्या करूंगा, और उधर सायरन हेड की आवाज आती तो मुझे डर लगता, टीवी भी नहीं देखता, टीवी वाले भी उटपटांग बताते, इसलिए यही इंतजार करता हूँ रात होने का। तो गाइस यार चलो मैं यहीं खड़ा हो जाता हूँ, रात होने का इंतजार करता हूँ, पेट्रोल खत्म नहीं करता। तो चलो यार यहाँ पर रात हो चुकी है, अब अपन को मुझे लगता है चलना चाहिए, ज्यादा रात नहीं करना चाहिए, वरना सायरन हेड मेरे ऊपर फिर से अटैक कर सकता है। क्योंकि गाइस यार ये हमारी सिटी के काफी ज्यादा करीब आ चुका है, इसकी आवाज अब बहुत ही ज्यादा कभी भी सुनाई देखने के लिए मिलती है अपन लोगों को। तो चलो एयरपोर्ट में जल्दी से चलते हैं अपन। तो मैं तो रात भर मतलब दिन भर यहीं खड़ा था एयरपोर्ट की बिल्डिंग के पास ही, तो मैं तो जल्दी से एयरपोर्ट में पहुंच गया हूँ। अब एयरपोर्ट की बिल्डिंग के ऊपर जाकर अपन को जल्दी से हल्को को एक्टिवेट कराना है। गाइस यार मेन खतरनाक काम तो अब शुरू हो रहा है, अब हमको जल्दी से अपने हल्क को एक्टिवेट कराना है और अपने को हल्क बनना है। अगर हमने हल्क को एक्टिवेट नहीं करा पाया तो हमारी सिटी को तबाह कर देगा, इसलिए हमको जल्दी से जल्दी हल्क को एक्टिवेट कराना है, क्योंकि काफी ज्यादा खतरनाक आवाजें आने लगी हैं। मुझे तो अभी से ही काफी ज्यादा डर लगने लगा है, अब हल्क को एक्टिवेट करा पाएंगे या नहीं। चलो कोई बात नहीं, अब हम बिल्डिंग पर पहुंच ही चुके हैं। तो गाइस यार फाइनली अपन पहुंच चुके हैं अब अपने एयरपोर्ट के ऊपर। अब चलो अपन को कैप्सूल को जल्दी से ढूंढना पड़ेगा यहाँ पर। तो फाइनली गाइस मैंने कैप्सूल को ढूंढ चुका हूँ और अब अपन लोगों को इस कैप्सूल के अंदर से जनरेट करना होगा हल्क को। तो हल्क को जनरेट करने के लिए जल्दी से मैं हल्क को जनरेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो फाइनली हमारा हल्क भी जनरेट हो चुका है और यहाँ पर मैं हल्क में जनरेट हो चुका हूँ। फ्रैंकलिन को हमने हल्क में बना दिया है, देख सकते हो। अब अपन को फाइट कराना होगा, देख सकते हो हमारा हल्के के अंदर कितनी ही ज्यादा पावर है। और गाइस यार अपन लोग अपने हल्के की पावर को केवल एक ही बार यूज कर पाएंगे, इसलिए अपन को अपनी पावर को बिल्कुल संभाल के यूज करना होगा, क्योंकि हमने सबसे पहले हल्क को एक्टिवेट करा और हल्क से हम फिर फ्रैंकलिन बन गए, और फ्रैंकलिन से हल्क बनेंगे तो हमारी पावर केवल एक ही बार यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइस अपन लोग अपनी Indian bike driving 3D game के अंदर में हल्क नहीं बन पाएंगे, इसलिए अपन को अपनी पावर को बिल्कुल संभाल के यूज करना, केवल अपने सायरन हेड के ऊपर ही करना पड़ेगा अपन को। और अब यहाँ पर मुझे सबसे कठिन काम करना है सायरन हेड को ढूंढना, क्योंकि रात को सायरन हेड बहुत ही ज्यादा खतरनाक पावर रहती है उनके अंदर, एक नहीं बल्कि कई कई सायरन हेड घूमते रहते हैं, इसलिए अपन लोगों को दिन में मारना होगा सायरन हेड को। एक सायरन हेड को ढूंढकर एक सायरन हेड को मारेंगे तो सारी सिटी के सायरन हेड मर जाएंगे, क्योंकि दिन दिन में सारे सायरन हेडों की पावर कम रहती है, इसलिए वो इकट्ठे एक हो जाते हैं, इसलिए अपन लोग को दिन में मारेंगे अब पूरे सायरन हेड को।
क्योंकि
और हमें सायरन हेड से बचना होगा, सायरन हेड को पता न लग पाए कि हल्का एक्टिवेट हो गया, क्योंकि अभी रात हुई है, दिन होने में काफी टाइम। तो मैं जल्दी से बिना देरी करे अपने घर के अंदर में जाकर छुप जाता हूँ उसी कबट के पीछे, जिस कबट के पीछे मैं पहले वाली रात को छुपा था।
में
और गाइस यार मेरे अंदर आ चुकी है हल्के की पावर, तो देख सकते हो मेरी बॉडी वॉडी भी मतलब फूल ही गई है, मतलब कितना ही ज्यादा ताकतवर जैसा महसूस भी कर पा रहा हूँ मैं।
पर
मैंने तुम लोग को बताया अपन लोग को हल्के की पावर को व्यर्थ में यूज नहीं करना है, अपन को सायरन हेड को मारना है। तो चलो अब मैं यहीं पर छुप जाता हूँ कोने में और सुबह तुमको मिलता हूँ। तो गुड मॉर्निंग गाइस यार मेरी सिटी के पास ही आ चुका था रात को सायरन हेड। हाँ गाइस मेरी सिटी के सामने से ही गया था सायरन हेड। वो तो अच्छा हो गया मैंने अपने घर के दरवाजे खुले रखा था, तो उसको लगा होगा ये खंडर घर है, इसलिए वो मेरे घर के पास नहीं आया।
हेड
मैं पलंग के नीचे भी छुप गया था और मुझे तो काफी ज्यादा घर मतलब डर लग रहा था, मैं क्या बताऊं तुम लोग को बता नहीं सकता। अब अपन को जल्दी से अपने सायरन हेड को मारना हो गया, बहुत ही ज्यादा हो गया, 2 दिन से बैठा हूँ मैं उसे मारने के लिए, पर अब तो मैं सायरन हेड को मारकर ही रहूंगा, तभी चैन की सांस लूंगा। अब अपन को सायरन हेड को ढूंढना होगा दिन में अपने सायरन हेड। अब मेरे को मेरे घर के पीछे साइड से आवाज आ रही, मतलब यार मुझे मेरे पीछे जाकर देखना होगा जल्दी से।
थी
अपन चलो पीछे वाली रोड से जाकर देखते, उसी रोड में देखने के लिए मिल सकता है अपन लोग, क्योंकि मुझे काफी ज्यादा आवाज मेरे पीछे ही तरफ से आ रही थी और आगे से गुजरा था गाइस, ऐसा लगा था मुझे सायरन हेड ही है कि क्या, मैं अब तुमको बता भी नहीं सकता।
को ता
बाकी मुझे लग रहा है यहाँ से काफी ज्यादा आवाज आ रही सायरन हेड की, मुझे लग रहा है यहीं कहीं मुझे आसपास देखने के लिए मिल जाएगा, मुझे उसकी नजर से बचकर ही उसको देखना होगा। मैंने एक काम करता हूँ, उसको देख लेता हूँ और उसको मेरे पीछे भेड़ा देता हूँ, फिर मैं मेरी सिटी की तरफ ले जाऊंगा, वहीं पर हल्क को एक्टिवेट करूंगा।
होगा और
अरे भाई साहब ये दिख गया मुझे सायरन हेड, ये देखो ये ब्रिज पास आ चुका और ये ब्रिज को तोड़ ना दे गाइस। और ये देखो यहाँ पर एक ही बार में इसने ब्रिज को तो तोड़ ही दिया है। मुझे लगता है जल्दी से अपनी सिटी को बचाने के लिए मुझे फाइट कराना होगा और साथ में ये देखो एनपीसी को भी मार देता है और यहाँ पर गाड़ी हथौड़ा मतलब कुछ को भी फोड़ देता तोड़ देता है।
आए
अरे भाई साहब और इसने तो मुझे भी देख लिया, अब मुझे यहाँ पर जल्दी से बच के निकलना होगा और इसको अपनी सिटी की तरफ ले जाकर इसे मारना होगा।
आए
भाई इसने तो एनपीसी को कच्चा ही खा गया और ये अब मेरे पीछे लगने वाला है, इसलिए मुझे इससे बचकर जल्दी भागना होगा।
गा
अरे भाई जल्दी जल्दी भाग यार भाग, मेरे पीछे का मतलब सायरन हेड लग गया, मुझे मारने आ रहा है।
गा
अब जल्दी से अपन लोगों को जल्दी से अपनी पावर यूज करना होगा, मुझे लग रहा है यही सही टाइम है, क्योंकि अब मेरे पीछे एक सायरन हेड पीछे लगा और मुझे लग रहा है उसके साथ उसकी सेना मतलब उसी के अंदर समाहित हो गई, इसलिए अपन को अब मारना होगा उसको। तो वेट, ओ भाई साहब यार यहाँ पर देख सकते हो एक सायरन हेड सोचा था मैंने, यहाँ पर तो तीन तीन सायरन हेड है। देख सकते हो इस वाले सायरन हेड के अंदर में कितने सारे सायरन हेड निकल चुके हैं यहाँ पर। चलो कोई बात नहीं यार, हमारा सुपर हीरो तो केवल एक ही सायरन हेड को मार सकता है और बाकी के सुपर हीरो को अपन को जनरेट करना पड़ेगा मुझे लग रहा है। उससे पहले सबसे ताकतवर सायरन हेड को मार देता हूँ इस बटन में क्लिक करके।
पर आए
देख सकते हो यहाँ पर घमासान युद्ध हो रहा है दोनों सायरन हेड और हल्क के बीच। तो गाइस यार देख सकते हो हमारा हल्क कितनी अच्छी तरह से फाइट कर रहा है, मतलब आसानी से सायरन हेड को मार रहा है, सायरन हेड भी मार रहा है हल्क को, हल्क भी डैमेज हो चुका है।
में आए
हमारे हल्के के अंदर भी ज्यादा पावर नहीं बची, देख सकते हो सायरन हेड को मार चुका फाइनली और उसका कुचुम्बर बना दिया, उसको हवा में लौड़ा लौड़ा के मार रहा है हमारा।
और
फाइनली सायरन हेड मारा जा चुका। और ये क्या हो रहा है भाई, हमारे हल्के के साथ हल्क तो गायब हो गए यहाँ पर देख सकते हो। अरे मतलब हमारा सुपर हीरो गया, अब हम फ्रैंकलिन में बदल चुके।
ओ
मुझे लग रहा बाकी के दो सायरन हेड बचे उन्हें भी हमें मारना पड़ेगा। और हाँ यार मेरी बात सच निकली, टू we continue लिखा आ गया।
गा।
अब आप लोगों को कमेंट करके बताना ये दोनों सायरन हेड को मारने के लिए कौन से दो सुपर हीरो को जनरेट किया जाए, कमेंट करो जल्दी से सभी लोग।